Hello everyone, test of knowledge में आपका स्वागत है। सफलता की कुंजी, अब तैयारी हम करेंगे स्लोगन के साथ। मैं Tarun Kumar Sharma. Part three modern Indian history का हमारी क्लासेस चल रही है। प्रीवियस वीडियो देखने के लिए ऊपर आई बटन में क्लिक कर कर आप देख सकते हैं। इसके दो पार्ट कंप्लीट हो चुके हैं, आज थर्ड पार्ट है, तो चलिए देख लेते हैं। टाइम टेबल जो टेस्ट ऑफ नॉलेज की तरफ से सेट किया गया है वो बात कर लेते हैं हम लोग। सुबह के चार बजे करंट अफेयर्स जो संडे से सैटरडे तक चलता है हमारा, सुबह के चार बजे हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में। दोपहर के चार बजे लूसेंट थाउजेंड एमसीक्यू जो मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे चलती है हमारी क्लासेस। प्रीवियस वीडियो देखने के लिए ऊपर आई बटन में क्लिक करके देख सकते हैं। और दोपहर के चार बजे ही modern indian history क्लासेस चल रही है जो संडे, ट्यूसडे एंड थर्सडे चलती है। इंडियन history क्लासेस दस तारीख से हमारी शुरू हो चुकी है। आप सारे वीडियोस देखने के लिए ऊपर प्ले बटन, आई बटन में क्लिक कर कर देख सकते हैं। हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है टेस्ट ऑफ नॉलेज। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, जाके पीडीएफ को आप हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। हम बात कर रहे थे history and culture of India के बारे में, bharat ka itihas एवं संस्कृति, जिसमें ancient, medieval and modern history है। अभी हमारी चर्चा सिर्फ और सिर्फ modern history को लेकर हो रही है। 1757 से 1947 modern history होता है, लेकिन हम 1498 से स्टार्ट किए हैं ताकि modern history का कुछ कुछ अंश वहां दिखाई देना शुरू हो जाता है। हमने पुर्तगाल को कवर कर लिया था, अब आज हम डच को कवर करने वाले हैं। देख लेते हैं, the Dutch were residents of the Netherland, Holland. Okay, Dutch Netherland माने हॉलैंड के निवासी थे। नीदरलैंड को हॉलैंड बोला जाता है। तो डच कहाँ के निवासी थे? नीदरलैंड के, या हॉलैंड आप बोल दीजिए। In order to gain direct access to the spice market of Southeast Asia, some Dutch trader formed an Indian trading company 1592 AD. दक्षिण पूर्व एशिया के मसाले बाजारों में सीधे प्रवेश पाने के उद्देश्य से कुछ डच, देखिए कुछ डच व्यापारियों ने पंद्रह सौ बिरानवे ईस्वी में, कब? 1592 में भारतीय व्यापारिक कंपनी का गठन किया। तो जो डच ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो कब एस्टैब्लिश हुई थी? 1592 में, आपको याद रखना है। On whose initiative the first Dutch fleet flew from Holland to India under Cornelis Dehman in 1598, reaching Sumatra and Bantam via Cape of Good Hope. जिसके पहल पर पहला डच जहाजी बेड़ा पंद्रह सौ पचानवे ईस्वी में कार्नेलिस डेहट्समान के नेतृत्व में हॉलैंड से भारत के लिए चला, जो केप ऑफ गुड होप होते हुए सुमात्रा और बंटाम जा पहुंचा। देखिए ये इंडिया में नहीं आए, पहले सुमात्रा और बंटाम चल गए थे। अगर मैं मैप की बात करूं तो आपको पता है, सपोज ये इंडिया और ये अफ्रीका, तो ये जो अफ्रीका है नीचे वाला जो एरिया होता है जहां बार्थोलोमो डियाज वापस चल गए थे जहां से, तो इसी को, को केप ऑफ गुड होप बोलते हैं। और यहीं से आते हुए इन लोग क्या किए, इंडियन ओशियन होते हुए भारत पर पहुंचे। आई होप याद होगा। तो यहां से जाकर तो पुर्तगाली लोग पहुंचे थे, लेकिन इन लोग क्या गए, आगे चल गए थे। आगे जाने के बाद बंटाम और सुमात्रा आइलैंड में पहले पहुंचे, उसके बाद इन लोग भारत पहुंचे, याद रखना है। और ये कब वहां से चली थी, 1595 में, और कंपनी स्टैब्लिश कब हुई थी, इस साल में। In 1602 AD, a large trading entity was established in the name of United East India Company of the Netherlands, combining various Dutch company. अब देखिए बहुत कंफ्यूजिंग लाइन है, आप पहले लाइन को देखिए, 1592 में भारतीय व्यापारिक कंपनी का गठन किया गया, मतलब वहां से कोई एक कंपनी बनाई गई कुछ डच व्यापारियों के द्वारा, और वो भारत माने भारत की खोज में निकली 1595 में, लेकिन इन लोग भारत नहीं पहुंचे, है ना। इन लोग कहाँ पहुंच गए, हॉलैंड और आपका सुमात्रा, ये भी याद रखना है आपको। लेकिन बाद में 1602 में क्या हुआ, फिर एक कंपनी बनाई गई, last trading entity was established in the name of United East India Company on the of the Netherland, combining various Dutch company. 1602 में क्या हुआ, विभिन्न डच कंपनियों को मिलाकर यूनाइटेड ईस्ट इंडिया कंपनी ऑफ नीदरलैंड के नाम से एक विशाल व्यापारिक कंपनी की स्थापना की गई। मतलब अब जो एक्चुअल जो डच कंपनी थी जो भारत में आई थी वो 1602 में आकर तैयार हो गई थी वहां पर। अभी ये आपको याद रखना, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो डच कंपनी के बारे में पूछे तो कब स्टैब्लिश हुई थी, तो 1602 में, और भारत के लिए सबसे पहले कब निकली तो 1595 में। This company received a charter by the Dutch Parliament for doing business with the country of India and Europe for 21 years. इस कंपनी को डच संसद द्वारा 21 वर्षों के लिए, देखिए ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को 15 वर्षों के लिए टाइम मिला था, लेकिन इन लोग को 21 ईयर के लिए बिजनेस का टाइम मिला, 6 साल ज्यादा के लिए भारत और यूरोप, not only Bharat, Europe के देशों के साथ के लिए भी, भारत और यूरोप के देशों के साथ व्यापार करने के संबंध में अधिकार पत्र प्राप्त हो गया। मतलब इन्हें क्या किया गया, जो कंपनी बनाई गई थी डच ईस्ट इंडिया कंपनी, तो यहाँ पर ये भारत और यूरोप दोनों के साथ व्यापार कर सकते थे। कितने सालों तक, 21 सालों तक, कोई इंटरफेयर नहीं करेगा। The first Dutch factory was established in Masulipatnam in 1605 AD. पहली जो फैक्ट्री थी, डच फैक्ट्री जो थी, वो मसूलीपट्टनम में बनाई गई थी। 1605 ईस्वी में मसूलीपट्टनम में प्रथम डच फैक्ट्री की स्थापना की गई थी। कि फर्स्ट जहां पर भी आए वो हमेशा नोट डाउन करिएगा, वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है।
The Dutch East India Company soon acquired a monopoly on the spice trade in India. Bharat में शीघ्र ही डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने मसाला व्यापार पर एकाधिकार प्राप्त कर लिया। और बहुत जल्दी इन लोगों ने क्या किया, जो इंडिया के मसाला व्यापार थे, स्पाइस थे, तो उस पर क्या किया, मोनोपोली स्टैब्लिश कर ली, एकाधिकार स्थापित कर लिया। The Dutch introduce their gold made pagoda coins in Pulicat. डचों ने पुलीकट में अपने स्वर्ण निर्मित पैगोड़ा सिक्के, ये इंपॉर्टेंट के लिए माने एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पैगोड़ा कॉइन्स आपसे पूछ लेता है किसने एस्टेब्लिश किया था, ये किसने बनाया था, तो ये गोल्ड से बना हुआ रहता था। ओके, तो डचों ने क्या किया, पुलीकट में अपने स्वर्ण निर्मित पैगोड़ा सिक्के का प्रचलन किया। इनके सिक्के का नाम क्या था, पैगोड़ा सिक्का। ओके, ये गोल्ड के बने हुए होते थे। The greatest feature of Dutch factories in India was that there was no fortification in all Dutch settlement except for all the fortress or Galleria in Pulicat. मतलब भारत में डच फैक्ट्रियों की सबसे बड़ी विशेषता यह थी कि पुलीकट स्थित गैलरिया के दुर्ग, गैलरिया का दुर्ग कहाँ था, कहाँ था फोर्टिफिकेशन ऑफ गैलरिया, गैलरिया का फोर्टिफिकेशन कहाँ था, तो ये था पुलीकट में। इसके अलावा सभी डच बस्तियों में कोई भी किलेबंदी नहीं थी। अब देखिए बहुत बड़ी बात यह थी कि इन लोगों ने जो कोयन बनाना शुरू किया था, पैगोड़ा सिक्के, गोल्ड कॉइन, वहीं पर सिर्फ किलेबंदी की उन लोगों ने, वहीं पर क्या किया, फोर्टिफिकेशन किया, वहीं पर दीवारें खड़ा की गई। ओके, सैनिकों को रखा गया माने अंदर के तरफ, पूरे सैनिकों को बाहर खड़े कर दिए इन लोग, किलेबंदी कर देना इसको कहते हैं। ओके, फोर्टिफिकेशन कहते हैं। लेकिन इसके अलावा जो पुलीकट में गैलरिया के दुर्ग के अलावा और कहीं पर भी इन लोगों ने इस तरह की किलेबंदी नहीं की थी। ऐसा क्यों, इसके पीछे रीजन क्या था? वो रीजन था यहाँ पर गोल्ड मेड बनाए जा रहे थे पैगोड़ा के कॉइन्स। ओके, पुलीकट में। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट करके लिख लीजिएगा। The first Dutch factory in Bengal Pipli was established in 1627। और इसी तरह पहली जो डच फैक्ट्री थी जो बंगाल में स्टैब्लिश की गई थी, कब स्टैब्लिश की गई थी? 1627 में बंगाल में ये स्टैब्लिश की गई थी। बंगाल माने पिपली जगह है एक में प्रथम डच फैक्ट्री की स्थापना 1627 ईस्वी में की गई थी। The Dutch East India Company was more interested in the spice trade of Indonesia than India. अब ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट लाइन हो जाती है कि देखिए उन लोग भारत के मसालों में ज्यादा इंटरेस्ट नहीं ले रहे थे, ऐसा क्यों देखते हैं। डच ईस्ट इंडिया कंपनी अपनी भारत से अधिक रुचि इंडोनेशिया के मसाले व्यापार में थी, क्योंकि उन लोग पहले कहाँ चल गए थे, आपको पता है सुमात्रा आइलैंड चल गए थे, है ना, बंटाम आइलैंड चल गए थे, मतलब इंडोनेशिया की तरफ। तो वहां पर उन लोगों को मसाले की क्वालिटी ज्यादा अच्छी पसंद आई, इसीलिए उन लोगों ने क्या किया, भारत पर मसाले के ऊपर ज्यादा ध्यान नहीं दिया, भारत पर उन लोग सूती माने वस्त्रों के ऊपर ध्यान देते थे, गारमेंट्स के ऊपर ज्यादा ध्यान देते थे।
The Dutch made 1613 after conquering Jakarta and established a new city called Batavia, Batavia in 1641. The Dutch captured Malacca and Ceylon in 1658. डचों ने 1613 ईस्वी में जकार्ता को जीतकर बैटविया नामक नए नगर की स्थापना की। अब देखिए जकार्ता कहाँ है आपको पता है, इंडोनेशिया की तरफ है। तो 1613 ईस्वी में उन्होंने क्या किया, जकार्ता को जीत लिया और उसका नाम बदलकर क्या कर दिया था, बेटाविया। ओके, 1641 ईस्वी में 1641 में डचों ने मलक्का और 1658 में सीलोन पर कब्जा कर लिया। मलक्का एंड सीलोन पर भी इन लोगों ने क्या किया था, कब्जा कर लिया था। The head of the Dutch factory was called by the factor. Dutch फैक्ट्रियों के प्रमुख को क्या कहा जाता था, जो हेड होते थे डच फैक्ट्री के उन्हें फैक्टर कहा जाता था। ये भी आपको याद रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ओके, तो हेड क्या कहा कहे जाते थे फैक्ट्री के, फैक्टर कहे जाते थे। The Dutch gave more importance to export of Indian clothes and spices. डचों ने मसालों के स्थान पर भारतीय कपड़ों के निर्यात को अधिक महत्व दिया। अभी मैंने आपसे कहा कि वो लोग इंडोनेशिया चल गए थे, इंडोनेशिया में उन्हें मसाले अच्छे दिखाई देने लग गए, इसीलिए उन लोग क्या किए, भारत में उन्हें कपड़े की जो, जो प्रिंटिंग थी, कपड़े जो थे वो ज्यादा क्लोथ्स को लेकर वो ज्यादा सीरियस थे, इसीलिए उन्होंने क्या किया, यहाँ से क्लोथ को एक्सपोर्ट करना शुरू किया, निर्यात करना शुरू किया। Indigo, shora and cotton textile were exported from India by the Dutch. डचों द्वारा भारत में नील, शोरा और सूती वस्त्र का निर्यात किया जाता था। यहाँ से उन लोग क्या क्या सेंड करते थे, एक्सपोर्ट करते थे, तो नील होता था, सोरा होता था, माने इंडिगो होता था, सोरा होता था, सूती वस्त्र होता था, माने जो कॉटन क्लोथ होता था, कॉटन टेक्सटाइल, उसको सेंड करते थे, माने एक्सपोर्ट करते थे डच में। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद कर लीजिएगा। The Dutch use to export indigo from Masulipatnam. The Dutch mainly traded cotton from India. Dutch लोग मसूलीपट्टनम से नील का निर्यात करते थे। मुख्यतः डच लोग भारत से सूती वस्त्र का व्यापार करते थे। अब देखिए डच लोग मसूलीपट्टनम से क्या करते थे, नील माने इंडिगो का निर्यात करते थे, इंडिगो एक्सपोर्ट करते थे। और जब डच लोग क्या थे, सूती वस्त्र का व्यापार करते थे। ये तो अभी हमने बात किया कि उन लोग ज्यादातर सूती वस्त्र माने कॉटन टेक्सटाइल के ऊपर ध्यान देते थे इंडिया में। The Dutch trader trade directorate at Surat was the highest profit making establishment of the Dutch East India Company. Surat स्थित डच व्यापार निदेशालय डच ईस्ट इंडिया कंपनी का सर्वाधिक लाभ कमाने वाला प्रतिष्ठान था। अगर आपसे पूछ लिया जाए एग्जाम में कि जो डच थे सबसे ज्यादा प्रॉफिट कहाँ से बनाते थे, सबसे ज्यादा प्रॉफिट कहाँ होता था इनका, कौन से एरिया से, तो आपको कहना है सूरत। सूरत में डच सबसे ज्यादा क्या करते थे, सबसे ज्यादा प्रॉफिट बनाते थे। ओके, आज भी सूरत आपको पता है टेक्सटाइल के लिए जाना जाता है, कपड़ों के व्यापार के लिए जाना जाता है, इसके पीछे ये सारे रीजन रहे हैं।
The Dutch are responsible for making the export of Indian textile. भारतीय वस्त्रों का निर्यात वस्तु बनाने का श्रेय डचों को ही जाता है। भारतीय वस्त्रों का निर्यात हो चाहे एक्सपोर्ट ऑफ टेक्सटाइल हो, वस्तु बनाने का जो श्रेय होता है वो किसको जाता है? वो सिर्फ और सिर्फ डचों को जाता है। Chinsurah become a more powerful Dutch trading center in 1653 AD. Here the Dutch built a fort named Gustavel. Gustavel, okay. अब देखिए सोलह सौ तिरपन ईस्वी में क्या हुआ, चिंसुरा अधिक शक्तिशाली डच व्यापार केंद्र बन गया। ओके, सबसे ज्यादा शक्तिशाली व्यापार केंद्र कौन सा बन गया? चिंसुरा बन गया। पावरफुल डच ट्रेडिंग सेंटर बन गया था चिंसुरा। यहाँ पर डचों ने गुस-, गुस्तावुल नाम के किले का निर्माण कराया। अब देखिए बाद में जाकर इन लोग क्या करते हैं, गुस्तावुल नाम का एक किला भी बना देते हैं। किला मतलब फोर्ट तैयार कर देते हैं, याद रखना है आपको। Aurangzeb in 1664 empowered the Dutch to trade in Bengal, Bihar, Bengal, Bihar and Orissa at 3.5% annual tax. Aurangzeb ने सोलह सौ चौसठ ईस्वी में डचों को 3.5% वार्षिक चुंगी पर, पर बंगाल, बिहार और उड़ीसा पर में व्यापार करने का अधिकार दे दिया। अब देखिए क्या हुआ कि ऐसा नहीं है कि उन लोग बंगाल में बिजनेस नहीं कर रहे थे, लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, अगर औरंगजेब ने क्या किया कि 3.5% टैक्स दीजिए एनुअली, है ना, वार्षिक आप 3.5% कर दीजिए, और यहाँ पर क्या करेंगे आप बंगाल, बिहार और जो उड़ीसा उस पर पूरा का पूरा बिजनेस करिए। तो इस तरह का छूट किसने दी? औरंगजेब ने इस तरह की छूट दे दी किसको? डचों को। The first Dutch factory in Bengal was set up in Pipli. अभी हमने बात किया कि पिपली में पहली बंगाल माने पहली जो फैक्ट्री थी स्टैब्लिश की गई, but soon at factory was set up in Balasore instead of Pipli. बंगाल में प्रथम, अ, डच फैक्ट्री, अ, पिपली में स्थापित की गई, लेकिन शीघ्र ही पिपली की जगह बालासोर में फैक्ट्री की स्थापना की गई। अब देखिए बा-, पिपली में स्टैब्लिश की गई, लेकिन पिपली के बजाय में उन लोग क्या किए, कुछ दिन बाद बालासोर में जाकर फैक्ट्री को स्टैब्लिश कर दिए। तो कहां से कहां ट्रांसफर हुई? पिपली से बालासोर में, यह भी आपको याद रखना है। अब कुछ इंपॉर्टेंट हम लोग बात कर लेते हैं कारखानों की, कि डचों द्वारा कुछ और भी कारखाने बनाए गए थे, कहां कहां बनाए गए थे वो देख लेते हैं। Some other factory establish in India by the Dutch were establishment, establish which as follows. डचों द्वारा भारत में स्थापित, स्थापित कुछ अन्य कारखाने की स्थापना की गई जो इस प्रकार है। देखिए सेटिंग ऑफ फैक्ट्रीज माने कारखानों की स्थापना और ईयर कब स्टैब्लिश हुए भी। पुलीकट में 1610 ईस्वी में इन लोग क्या किए थे कि ये जो, आ, इनके कारखाने थे, तो पुलीकट में कब स्टैब्लिश किया गया था? 1610 ईस्वी में। उसके बाद कारिकल में, कारिकल में सोलह सौ पैंतालीस, सिक्सटीन हंड्रेड, आ, फोर्टी फाइव में इन लोगों ने क्या किया, कारिकल में दूसरा जो कारखाना था वो स्टैब्लिश किया।
उसके बाद चिनसूरा में फिफ्टी, 1653 में, कोचिन में 1663 में, कासिम बाजार पटना, बालासोर, नेगापट्टनम, ओके, यहाँ पर इन लोगों ने 1658 में। देखिए यही नहीं है और भी है। जैसे मैं अगर बात करूं तो आ, सूरत की आप बात कर लेते हैं, सूरत में 1616 में इन लोगों ने एस्टेब्लिश किया। फिर आपकी अगर बात करूं तो आपका विमलीपट्टम एक जगह थी, विमलीपट्टम में 1641 में एस्टेब्लिश किया था इन लोगों ने। तो ये सारे आपको याद रखने हैं, तो आप नोट डाउन कर लीजिएगा जो मैं कह रहा हूं। पहली मैंने बात की आपको सूरत की लेकर, सूरत में 1616 जो हम लोगों ने बात की है, 1616 में सूरत में इन्होंने फैक्ट्री को एस्टेब्लिश किया। और उसके बाद विमलीपट्टनम, विमलीपट्टनम में इन लोगों ने 1641, 1641 में एस्टेब्लिश किया। ओके, उसके बाद मैं अगर बात करूं तो 1690 में क्या होता है कि जो डच गवर्नर होते हैं उनका मुख्यालय जो हेडक्वार्टर होता है वो पुलीकट हो जाता है। ओके, माने 1690 तक जो हेडक्वार्टर रहता है वो पुलीकट रहता है। और उसके बाद इन लोग क्या करते हैं, जो उनकी जो कैपिटल होती है उसे चेंज करके उन लोग नेकपट्टम में बना देते हैं। तो पुलीकट से ट्रांसफर कब करते हैं कैपिटल को, नेकपट्टम में 1690 में, 1690 में उन लोग क्या करते हैं, पुलीकट से अपनी कैपिटल को ट्रांसफर कर कर नेकपट्टम कर देते हैं। ये भी आपको याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन थी ये। अब आगे देख लेते हैं। The Dutch in a way expelled the Portuguese from maritime trade in India, but the Dutch could not stand the naval power of the British. डचों ने भारत में पुर्तगालियों को समुद्री व्यापार से एक तरह से निष्कासित कर दिया। अब देखिए डचों ने क्या किया, जो पुर्तगाली उनके सामने कॉम्पिटिटर के रूप में खड़े हुए थे उनको तो हटा दिया, लेकिन डच अंग्रेजों के नौसैनिक शक्ति के सामने डच टिक नहीं सके। लेकिन पुर्तगालियों को हटाने के बाद क्या हुआ, अंग्रेजों से भिड़न हुई, अंग्रेजों से टक्कर हुई, लेकिन अंग्रेजों के सामने इन लोग टिक नहीं पाए और बहुत जल्दी क्या हुए, हार जाते हैं, चल जाते हैं यहाँ से। देख लेते क्या हुआ। 1759 AD between the Dutch and the British in the Battle of Bedra. कहाँ कौन सा युद्ध हुआ था, बेद्रा का युद्ध। Okay, Bedra in India. India proved that proved the superior, uh, superiority of English Navy and separated the Dutch from Indian state, Indian trade. डचों और अंग्रेजों के बीच 1759 ईस्वी, याद रखना है डेट को, में लड़े गए बेद्रा। तो वेद्रा का युद्ध आपको याद रखना है, वेद्रा का वॉर ऑफ वेद्रा, ठीक है, बैटल ऑफ वेद्रा में भारत ने अंग्रेजी नौसेना की सर्वश्रेष्ठता को सिद्ध करते हुए डचों को भारतीय व्यापार से अलग कर दिया। अब देखिए 1759 में जब वेद्रा का युद्ध हुआ, बैटल ऑफ वेद्रा हुआ, याद रखना बैटल ऑफ वेद्रा, इसमें क्या हुआ कि डच और East India, British East India Company के बीच में जो नेवल युद्ध हुआ, फाइट हुई, जिसमें ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी क्या थी, जीत गई और इन लोगों को यहाँ से हार मानना पड़ा और यहाँ से जाना पड़ा।
सो गाइज आज का सेशन कैसा लगा? सेशन मैंने बहुत ही छोटा रखा क्योंकि dutch के बारे में और कुछ ज्यादा अच्छी इंफॉर्मेशन थी नहीं, तो इसीलिए पसंद आया तो अगर ला, लाइक करिएगा, ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए ताकि दूसरों की मदद हो सके। पीडीएफ की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, जाके पीडीएफ को हमारे टेलीग्राम चैनल से आप डाउनलोड कर सकते हैं। क्वेश्चन तो मेरे ख्याल से कोई पूछा नहीं गया, अगर पूछा गया है जो भी एक दो क्वेश्चन उसका कमेंट बॉक्स पर आंसर दीजिएगा और ध्यान से लेक्चर को सुनिए। अगर एक बार में नहीं समझ में आता है तो दो तीन बार उसको फॉलो करिए ताकि आपकी तैयारी एक ही बार में कवर हो जाए, बार बार आपको उसी चीज को साल दर साल पढ़ना ना पड़े। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले। ये होता है बेल आइकन। तो मिलते हैं गाइस सुबह के चार बजे करंट अफेयर्स के साथ। Thank you.